ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपका restaurant या आपका Food Business सक्सेसफुल कर सकती है? कौन से ऐसे क्वालिटीज़ है, खूबियाँ एज अ ओनर आप में होने चाहिए जिससे आप आपका restaurant या Food Business सक्सेसफुल कर सके, यशस्वी कर सके? इसके बारे में आज हम बात करेंगे। मेरा नाम GOPAL KAMATH है, मैं एक होटेलियर हूँ, रेस्टोरेंटर हूँ और फाउंडर हूँ गेट Your Restaurant का, ये चैनल का, जहाँ पे हम आपसे सीधा बात करते हैं और सीधा आपसे शेयर करते हैं हमारे एक्सपीरियंस, मेरा एक्सपीरियंस restaurant चलाने में, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाने में और कैसे हम लॉसेस नहीं कर सके उसके बारे में। आज का हमारा टॉपिक है biggest lessons learned in the restaurant business. मेरे 20-25 साल के करियर में क्या मैंने सीखा और क्या मैंने जाना जो restaurant Business को सक्सेस करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है, उसके बारे में आज हम इन डेप्थ बात करेंगे। तो कृपया करके ये वीडियो एंड तक देखें। अगर आप सीरियस है खुद का restaurant Business चालू करने में या खुद का एग्जिस्टिंग restaurant Business Profitable करने में। Restaurant Business का मतलब है कोई भी खाद्य प-, पदार्थ का बिजनेस, कोई भी Food Business, फिर वो क्लाउड किचन हो, restaurant हो, होम किचन हो, कैफे हो, पाव भाजी कॉर्नर हो, चाइनीज स्नैक कॉर्नर हो, कोई भी वर्ल्ड का Food Business होने दीजिए। ये 10-11 पॉइंट जो मैं आज आपसे डिस्कस करने वाला हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये अगर एज अ ओनर आप में है तो आपका restaurant कभी भी फेल नहीं हो सकता। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो कृपया करके सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अगर आप ये पेज पे देख रहे हैं तो उसे लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और शेयर कीजिए आपके दोस्तों के साथ और आपके, अ, अ, लोगों के साथ जिन आपके नेटवर्क में जिन्हें Food Business चलाना, अ, अच्छा लगता है या उन्हें चलाना है। और इसके अलावा आपको ये वीडियो कैसा लगा ये आप कमेंट में, अ, कमेंट में, अ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और अगर आपके कोई सवाल है related to the Food Business तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में, अ, डाल सकते हैं, लिख सकते हैं, जिससे मैं उसे पढ़ के मेरा अगला कंटेंट बनाऊँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, और वो है मेरे करियर का बिगेस्ट लेसन। ऑफ कोर्स मेरा करियर अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, मैं स्टिल लर्निंग फेज में हूँ, बट जैसे कि आपको पता है मेरे 2-3 restaurants हैं और मेरा खुद का रिसोर्ट है। प्लस मैं बाकी मेरे जो मेंबर्स हैं, जो मेरे कोचिंग प्रोग्राम के मेंबर्स हैं या स्टूडेंट्स हैं, उनके अलग-अलग बिजनेसेस के अंदर भी मैं बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व करता हूँ, उन्हें सिखाता हूँ, उनसे सीखता हूँ। तो ये सब मिला के अभी तक मैंने क्या-क्या सीखा है वो आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ रिगार्डिंग द Food Business. तो सबसे पहला पॉइंट हो गया नेवर गिव अप एटीट्यूड। ये बिजनेस जो है Food Business, इसको मैं हार्ड तो नहीं बोलूँगा, ये काफ़ी हार्ड है इनिशियली स्टार्टिंग स्टेज में, बट अगर आप कोई भी <coughs> सॉरी अगर आप कोई भी बिजनेस में गिव अप या आपके लाइफ में गिव अप करने का आपका आदत है, थोड़ा सा ट्राई किया और आपने अरे यार नहीं जम रहा है छोड़ दिया, तो ये बिजनेस में बिल्कुल मत आइए, ये आपके लिए है ही नहीं। सॉरी मैं थोड़ा ड्रामेटिक हो रहा हूँ, but never give up attitude होना बहुत ही ज़रूरी है। आपको जैसे वो मराठी में कहते हैं ना चिकाटी, जो जो बोलते हैं ना चिपक के रहना कि भाई कुछ भी हो जाएगा मैं करूंगा, आसमान हिलने दो, जमीन हिलने दो, झाड़ गिरने दो, कुछ भी होने दो, मैं मेरा बिजनेस सक्सेसफुल करके रहूंगा। अगर ये एटीट्यूड आपके खून में है, आपके अंदर है, तो ही आप ये बिजनेस में आइए। अगर तो उसके अलावा ये आप ट्राई करके दो महीना देखूंगा, चलेगा तो चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा, ऐसा अगर करना है तो बिल्कुल ये बिजनेस में मत आइए। सेकेंड पॉइंट है हार्डवर्क करना बहुत ज़रूरी है। ये बिजनेस के अंदर आप ऐसा नहीं, अभी आप बहुत सारे सक्सेस स्टोरीज देखते हैं, बड़े बड़े कंपनियां जो 200 करोड़ 500 करोड़ कमा रही है, वो 10-10 साल 15-15 साल 20-20 साल इस मार्केट में घिस रही है। वो घिस घिस के उन्होंने खुद के टारगेट क्लाइंटिल को फिक्स किया है, उन्होंने खुद का ब्रांड क्रिएट किया है, उन्होंने नाम क्रिएट किया है और अभी जाके सक्सेसफुल। अभी कोई भी आपके आजू बाजू का रेस्टोरेंट देखिए जो हमेशा फुल रहता है, जिसका जिसका मार्केट में खाने का नाम का बोलबाला है, जो बहुत ही फेमस है, जिसमें बहुत गर्दी रहता है, वो पिछले पाँच साल दस साल से घिस रहा है और तब आके यहाँ पे पोजीशन में बैठा है। तो हार्डवर्क करने की पूरी तैयारी आप में होनी चाहिए और अगर आप हार्डवर्किंग है नहीं तो अगेन ये बिजनेस आपके लिए नहीं है। वैसे तो मैं आपको एक हार्डवर्क के बारे में बताऊं, अगर आप जॉब कर रहे हैं या अगर आप दूसरा भी कोई बिजनेस कर रहे हैं तो क्या आप वहां पे भी हार्डवर्क नहीं कर रहे? हार्डवर्क सब जगह करना होता है, कोई भी घर में बैठ के आपको खाना लाके देने वाला नहीं है, या, या कोई भी आपको, अब आउटर आउटर रीजनिंग पे मत जाइए, गवर इकोनॉमी खराब है, गवर्नमेंट खराब है, कोई भी आके आपको पैसा देने वाला नहीं है। आपको खुद आपका मेहनत करना पड़ेगा, आपको खुद रोज आपका कुआं खोदना पड़ेगा तो ही आपको पानी लगे, पानी मिलेगा, अदरवाइज पानी नहीं मिलेगा। ठीक है। तीसरा पॉइंट है पेशेंस। जैसे कि साईं बाबा जी के इसमें एक है श्रद्धा और सबूरी। श्रद्धा भी रखो, फेथ रखो और पेशेंस रखो। ये बिजनेस ऐसा नहीं है कि आपने चलाया और विद इन दो एक महीना दो महीना आपको लाखों रुपए आने चालू हो गए। ये बिजनेस जो है इसको आपको कम से कम छः महीना एक साल दिल लगा के आपको मेहनत करना है। आप जैसे खेती करते हैं, हम लोग खेती में पहले एक पंद्रह दिन बीस दिन एक महीना बहुत काम करते हैं, उसके बाद फिर बीज बोते हैं और फिर वो बीज का झाड़ होता है और अपना खेती बन जाती है। वैसे पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। मैंने देखा है मेरे मेरे कोचिंग प्रोग्राम में अभी की तारीख में कम से कम अढ़ाई सौ तीन सौ लोग हैं और कम, मैं आज तक तीन चार हज़ार लोगों को सिखा चुका हूँ।
जिस बंदे में पेशेंस है वो बंदा हमेशा ये बिजनेस में जीत जाएगा। जो बंदे में पेशेंस नहीं है और जो बंदे के बहुत सारे एक्सपेक्टेशन है, यार दो महीने में इतना होना चाहिए, तीन महीने में इतना होना चाहिए, वो बंदा इस बिजनेस में नहीं टिकेगा। कृपया करके ये ध्यान रखिएगा। चौथा पॉइंट है, treat this business like, treat this as a business, not like a hobby. इसको आप एक धंधे की तरह ट्रीट कीजिए, एक हॉबी की तरह नहीं ट्रीट कीजिए। बहुत बार मेरे स्टूडेंट्स में से बहुत सारे लोग जब भी मेरे लाइव क्लास में आते हैं, मेरा जो कोचिंग प्रोग्राम है उसके लाइव क्लास में आते हैं, तो वो काफ़ी बार बोलते हैं, यार मेरे दोस्त लोग आ गए, मैंने उनसे पैसा नहीं लिया, मेरे फैमिली वाले आ गए, मैंने उनसे पैसा नहीं लिया। तभी मैं उनको रोकता हूँ, उनको बोलता हूँ भैया ये तुम्हारी हॉबी नहीं है। हॉबी को क्या बोलते हैं हिंदी में? छंद, मराठी में छंद, या हिंदी में भी आई थिंक छंद ही बोलते होंगे। This is not your hobby, this is a business. Business में एक पैसा, एक रुपया अगर आपका खर्चा हो रहा है तो उसके सामने दो रुपया तीन रुपया आना चाहिए। आपको आपके घर वाले आए उनको घर में खाना खिलाओ, आपके फ्रेंड्स आए उनको दो टका पांच टका डिस्काउंट दो, लेकिन धंधा धंधे की तरह चलाओ। अगर आप धंधा हॉबी की तरह चलाओगे तो आपका धंधा हॉबी बन के रह जाएगा, पैसा कभी नहीं कमाएगा, आपका पैसा खाते जाएगा। ठीक है। पांचवा पॉइंट है कंसिस्टेंसी। ये Food Business ये ऐसा बिजनेस है, एवरी डे का सर्कस है इसमें। एवरी डे का सर्कस का मतलब रोज उठ के फोकस करो क्लीनलीनेस पे, फोकस करो कंसिस्टेंसी पे, फोकस करो टेस्ट पे, फोकस करो क्वालिटी पे, फोकस करो कस्टमर रिलेशनशिप पे, फोकस करो फाइनेंस पे, फोकस करो परचेजिंग पे, फोकस करो इन्वेंट्री पे, फोकस करो क्लीनलीनेस और पूरा पूरे चीज पे। तो ये एवरीडे का, एवरीडे का आ, आ, रोज का काम है। कंसिस्टेंसी जिस दिन आपकी चूक गई उस दिन से स्लोली स्लोली आपका बिजनेस नीचे आना चालू हो जाएगा। तो कृपया करके हमेशा कंसिस्टेंट रहिए। उसके बाद सिक्स है फोकस ऑन रिलेशनशिप। एक बार आपका restaurant सेट हो जाएगा तो एज अ ओनर या एज अ मैनेजर आप कस्टमर के साथ में रिलेशन डेवलप करने के बारे में बोलिए। हर एक कस्टमर जो है वो पर्सनल रिलेशन के लिए तड़पता है, हमेशा पर्सनल रिलेशन के लिए तड़पता है, और आपको भी पर्सनल रिलेशन फोकस करना बहुत जरूरी है। और पर्सनल रिलेशनशिप पे आप जितना फोकस करेंगे, पर्सनल रिलेशनशिप पे आप जितना कस्टमर के साथ में जुड़ेंगे, उतना आपको ज्यादा से ज्यादा कस्टमर आके आपका खाना या खाना चालू करेगा, आपके restaurant में आना चालू करेगा। बिकॉज हर एक, हर एक कस्टमर जो है वो ओनर को जानना चाहता है और उनसे अप्रिसिएशन पाना चाहता है। पैसा तो वो सब जगह खर्चा करने ही वाला है, बट अगर दो restaurant है और एक restaurant में आप restaurant की तरह ट्रीट करेंगे, देखेंगे एकदम प्रोफेशनल की तरह, बट सेकंड restaurant में आप पर्सनली कनेक्ट करेंगे तो लोग आपके पर्सनल restaurant में आना जरूर चाहेंगे। ठीक है, उसके बाद seventh is mad obsession over profitability. Since ये बिजनेस है, बिजनेस में आपने प्रॉफिट के लिए पागल होना चाहिए। कहीं पे भी प्रॉफिट के लिए पागल होने का मतलब ये नहीं है कि आप ओवरचार्ज करो कस्टमर को, बट हर एक चीज जो आप बेचोगे उसमें आपको प्रॉफिट छूटना चाहिए, मतलब चाहिए। अगर मान लीजिए आपने कोई चीज किसी को फ्री दे दी तो वो रिलेशनशिप डेवलप करके वो कस्टमर के पास से भी आपको वापस बिजनेस लाना बहुत जरूरी है। तो कृपया करके दिमाग में रखिए ऑब्सेस ओवर प्रॉफिटेबिलिटी। आठवां पॉइंट है devil is in the detail. ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका मतलब यह है कि आप कभी भी सुपरफिशियली या ऊपर ऊपर से कोई भी बिजनेस के ऊपर ध्यान मत दीजिए। आपको हमेशा आपके, आपका जो, आपकी जो नजर है उसको ईगल आई की तरह रखना चाहिए कि खर्चा कैसा लिख रहे हैं हमारा स्टाफ, वाउचर कैसे आ रहा है, पैसा कैसे जा रहा है। आपको आपके restaurant की हर एक माइन्यूट से माइन्यूट डिटेल पता होनी चाहिए। अभी मान लीजिए आपका खुद का restaurant है, मैं एक सवाल आपसे करूंगा और ये सवाल का अगर जवाब आपका नहीं मालूम तो आप restaurant में आपका बहुत बड़ा लॉस हो रहा है। ये सवाल है, अगर आपका restaurant owner है, आप restaurant owner है, तो मैं आपको एक सवाल पूछना चाहूंगा, एवरीडे का आपका वेस्टेज का वजन कितना है? क्या आप पता है आपको आपका एवरीडे का restaurant का वेस्टेज का वजन कितना है? कोई restaurant में दो किलो, तीन किलो, चार किलो, पांच किलो, दस किलो होता है। मैं गारंटी देता हूं ये सवाल 99.99% ऑफ द होटेलियर्स को पता ही नहीं रहेगा, क्योंकि वो लोग restaurant का वेस्टेज को वजन ही नहीं करते, restaurant का वेस्टेज देखते ही नहीं है। और restaurant का वेस्टेज ये आपका पैसा जला रहा है, आपका प्रॉफिट जला रहा है। ये बुरा मत मानिए, मैं थोड़ा सा हार्श बोल रहा हूं क्योंकि मैं खुद एक होटेलियर हूं, एक रेस्टोरेंटर हूं। अगर मेरे, मेरे खुद के, खुद का पैसा जलेगा तो ऑब्वियसली मेरी जान जलेगी। Restaurant का वेस्टेज का रिपोर्ट बनाइए एवरीडे, लोगों को बोलिए रिकॉर्ड करें मेरा वेस्टेज, क्या फेंका, कैसा फेंका। और मैं आपको दावा देता हूं दस दिन में, बारह दिन में आपका वेस्टेज कम होना चालू हो जाएगा। जिस जगह पे आप फोकस करेंगे वो जगह सुधरनी चालू हो जाएगी। अगर वेस्टेज है तो वेस्टेज तो नेगेटिव चीज है, तो वो घटनी चालू हो जाएगी। Devil is in the details, हर एक चीज पे बारीकी से नजर रखिए। और यही पॉइंट को लग के है, be, be a eagle not a pigeon. आप एक ईगल की तरह सोचिए, एक गरुड़ की तरह सोचिए। एक आपने कभी भी देखा होगा ईगल जब भी बैठा रहता है तो वो एक जगह पे ही देखते रहता है ऐसा, या ऐसा स्लोली स्लोली मुंडी हिलाता है, या एक ही जगह पे ऐसा देखता रहता है। अगर आपने पिजन देखा होगा, कबूतर, वो ऐसा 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 हिलाते रहता है। उसका ध्यान सब जगह रहता है लेकिन फोकस किसी पे नहीं रहता है। ईगल 200-300 फीट ऊपर भी अगर उड़ रहा हो और उसने नीचे सांप देखा तो वो ऐसा जंप कर ऊपर से नीचे देखता है, जंप करके आता है, सांप को पिकअप करके लेके जाता है। एज एन ओनर आपने ईगल बनना है, आपने कबूतर नहीं बनना है। यहाँ पे किसने बोला है, वहां पे है, है, हु, हु, ही, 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 कुछ पता नहीं चल रहा है कौन किधर से आ रहा है। ध्यान हमेशा धंधे पे रखिए और फोकस हमेशा आपके प्रॉफिटेबिलिटी पे रखिए, फाइनेंस पे रखिए, स्टाफ पे रखिए, कस्टमर पे रखिए, क्वालिटी पे रखिए, परचेज पे रखिए, क्लीनलीनेस पे रखिए। और दावा देता हूं मैं आपको, मैं चैलेंज देता हूं, आपका restaurant कभी भी फ्लॉप नहीं जाएगा। स्लोली एंड स्टेडीली आपका प्रॉफिट बढ़ते जाएगा, आपका restaurant स्नोबॉल इफेक्ट होते जाएगा। जैसे स्लोली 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 बढ़ता है बढ़ता है बढ़ता है, बड़ा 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 होके एक दिन दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल में इतना बड़ा ब्रांड हो जाएगा कि लोग आके आपको पूछने लगेंगे कि भैया मेरे को फ्रेंचाइजी दे दो, मेरी जगह यहाँ पे है, मेरी जगह वहाँ पे है। तो ये सारी चीजें मैंने देखी। और लास्ट इज लास्ट पॉइंट है ये कि Restaurant Business जो मैंने सीखा है कि restaurant business is like growing a tree. जब भी आप झाड़ लगाते हैं तो स्टार्टिंग में आपको झाड़ लगाने के टाइम पे मिट्टी में मिट्टी को गीली करना गीला करना पड़ता है, उसमें बीज बोना पड़ता है होल करके, उसके बाद स्लोली स्लोली उसको नर्चर करना पड़ता है, उसको धूप से बचाना पड़ता है, हवा से बचाना पड़ता है। बट जैसे वो झाड़ बड़ा होता है, वो झाड़ बड़ा होने के बाद बड़ा होते होते उसके बाद उसके फल आने लगते हैं। कोई भी झाड़ होने दीजिए, आम का झाड़, पेरू का झाड़, केले का झाड़, फणस का झाड़, कोई भी झाड़ होने दीजिए, तो एक बार वो आपके restaurant ने जो आपका झाड़ है उसने एक बार जान पकड़ लिया और उसने बढ़ने लगा तो आपको फिर सिर्फ फल खाने हैं और ये देखना है कि मेरा झाड़ को कोई कोई नुकसान नहीं पहुंचाए। इतना सिंपल है Restaurant Business, लेकिन हमारे छोटी-छोटी गलतियों की वजह से या जिनको कुछ पता नहीं रहता है उनके वजह से बहुत सारी बार आ, लोग लोग एक मिनट, लोग Restaurant Business में मात खाते हैं। और ये इससे मुझे बहुत दुख होता है एक्चुअली कि Food Business में Food Business ने इतना अच्छा बिजनेस है अगर आप प्रॉपरली से करें, but because of lack of knowledge कौन सी चीज़ पे फोकस करें, कौन सी चीज़ पे फोकस नहीं करें, उस उस सब चीज़ों की वजह से ये Food Business में बहुत सारे लोग लॉस में आते हैं, बहुत सारा पैसा नुकसान कर बैठते हैं और फिर वो लोग बोलते हैं कि Restaurant Business ये अच्छा बिजनेस नहीं है। ये टोटली गलत है। Restaurant business is one of the best businesses on planet earth. इससे अच्छा बिजनेस क्या हो सकता है कि जो पॉपुलेशन है, एक मान लीजिए INDIA में 140 करोड़ का पॉपुलेशन है, वो लोग सुबह दोपहर शाम रात एवरीडे आपका प्रोडक्ट खा रहे हैं। इससे बड़ा बिजनेस हो ही नहीं सकता और इससे नॉन फेलिंग बिजनेस नहीं हो सकता। कोई भी टेक्नोलॉजी आ जाए, खाना पीना कभी भी कोई इंसान का बंद नहीं होगा। तो कृपया करके आप ये चीज़ ध्यान में रखिए। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। ज़रूर डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाके मेरे मेरा कोचिंग प्रोग्राम देखिए या फिर जाइए W W W dot Gopal Kamath dot in, G O P A L K A M A T H dot in, या फिर आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइए और लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे क्लिक करके मेरा कोचिंग प्रोग्राम देखिए। मेरा एक वीडियो कोचिंग प्रोग्राम है जिसमें स्टेप बाय स्टेप मैंने बताया हुआ है कैसे आपने खुद का रेस्टोरेंट या कोई भी Food Business स्टार्ट करना है। और उसके साथ हर वीक मैं लाइव आता हूँ और आपसे शेयर करता हूँ कैसे आप खुद का Food Business, सॉरी मैं हर वीक लाइव आता हूँ और आपसे क्वेश्चन एंड आंसर करता हूँ और आपके जो भी सवाल है उसके जवाब देता हूँ। तो अगर आपको रियली सीरियस है आप Food Business चालू करना, तो पहले सीख लीजिए जिन्होंने ऑलरेडी Food Business किया है उनसे, और उसके बाद आप Food Business में उतरिए। डेफिनेटली आप सक्सेसफुल होंगे। प्लीज़ शेयर कीजिए ये वीडियो आपके फ्रेंड्स फैमिली के साथ, सब्सक्राइब कीजिए और हम मिलेंगे अगले वीडियो में। All the best, bye bye.